नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइज, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले एक portable projector जो है Pentera Pico Projector XB। Guys, इसके पहले ना पेंटेरा पीको कंपनी का और एक प्रोजेक्टर हमने अनबॉक्स किया था। ऑलरेडी वीडियो लाइव है चैनल पे, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी। कॉम्पैक्ट प्रोजेक्टर था गाइज, एंड आप सभी लोगों ने बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स दिया था उस पर्टिकुलर वीडियो पे, एंड इसीलिए आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं उसका अपग्रेडेड वेरिएंट जो है Pico Projector XB। Guys, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर के अंदर है ना आपको full fledged Android operating system देखने मिलता है। So guys, Android operating system है तो यहाँ पे आप ढेर सारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे Built In Battery भी है, स्पीकर सेटअप भी उन्होंने प्रोवाइड किया है जो यहाँ पे प्रीवियस प्रोजेक्टर के कंपैरिजन में आपको इंप्रोवाइजेशंस देखने मिलते हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर में। सो गाइज, ढेर सारे फीचर्स है, फंक्शंस है, सारी चीज़ें जानेंगे इसी वीडियो में, तो हमारे साथ बने रहिए। एंड यस गाइज, हमारे चैनल पे ना ढेर सारा ऐसा टेक रिलेटेड कंटेंट आते ही रहता है, तो सी टू इट आप सब्सक्राइब हो फर्दर वीडियो अपडेट्स के लिए। सो गाइज, ये है उसका बॉक्स पैकेजिंग जहाँ पे आपको पेंटेरा का लोगो देखने मिलता है एंड यहाँ पे Pico Projector XB करके लिखा है। बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ पे आपको अटेंशन करके एक सेक्शन देखने मिलता है जहाँ पे उन्होंने इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे प्रोवाइड किए है कि कैसे आप इसे पावर ऑन कर सकते हो। तो गाइस, जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको यूजर मैनुअल देखने मिलता है। काफी बड़ा सा यूजर मैनुअल यहाँ पे उन्होंने प्रोवाइड किया है। उसी के साथ नीचे की तरफ वो एक्चुअल प्रोजेक्टर, तो प्रोजेक्टर के ऊपर का जो प्लास्टिक रैप है ना उसे हम रिमूव करते हैं। And guys, initial first impressions, यहाँ पे जो Build Qaulity है ना बहुत ही बढ़िया निकल के आती है एंड प्रोजेक्टर यहाँ पे कॉम्पैक्ट फील होता है। तो प्रोजेक्टर को फिलहाल हम रखते हैं साइड में। फिर गाइस, यहाँ पे जो दूसरा कंपार्टमेंट है उसके अंदर उन्होंने प्रोवाइड किया है full size HDMI cable and उसी के साथ यहाँ पे आपको एक रिमोट कंट्रोल भी इसका देखने मिलता है। एंड फाइनली यहाँ पे उन्होंने प्रोवाइड किया है इसका पावर चार्जिंग ब्रिक जो है 25 वॉट्स का। सो गाइज, ये है वो एक्चुअल प्रोजेक्टर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके Build Qaulity को लेके। तो यहाँ पे कंप्लीटली ब्लैक कलर में आपको ये देखने मिलता है एंड यहाँ पे सेंटर में उन्होंने ब्लू स्ट्रिप भी इसकी प्रोवाइड किए। ऊपर का जो सरफेस है ना आपको ग्लॉसी फिनिश में देखने मिलता है एंड यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट मटेरियल का कंप्लीटली उन्होंने यूज किया है। प्रोजेक्टर के आगे की तरफ यहाँ पे आपको पेंटेरा की ब्रांडिंग देखने मिलती है। एंड यस, यहाँ पे वेट को लेके अगर मैं बात करूँ ना तो 390 ग्राम्स का इसका टोटल वेट निकल के आता है। पोर्ट्स एंड बटन्स की तरफ यहाँ पे हम बढ़ते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको 3.5 mm का जैक, ऑन ऑफ का बटन देखने मिलता है। राइट हैंड साइड पे यहाँ पे उन्होंने फोकस व्हील प्रोवाइड किया है जिसकी हेल्प से काफी इजीली यहाँ पे आप फोकस को एडजस्ट कर सकते हो। उसी के साथ प्रोजेक्टर के बैक साइड में यहाँ पे आपको USB type A 2.0, IR receiver, DC power in, full size HDMI port and यहाँ पे प्रोजेक्टर के बेस में आपको देखने मिलता है इसका यूनिवर्सल माउंट। सो गाइस, यहाँ पे जो Build Qaulity है ना बहुत ही स्टर्डी आपको देखने मिलता है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर की।
एंड यस, यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं मिस आउट कर रहा हूँ जो है इसका टच सेंसिटिव एरिया। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको ग्लॉसी फिनिश देखने मिलता है एंड यहाँ पे उन्होंने volume up, volume down plus आपको टच पैड भी देखने मिलता है। फिर नीचे की तरफ यहाँ पे मेन्यू, होम एंड रिटर्न के भी टच कंट्रोल्स प्रोवाइड किए, जिसकी हेल्प से आप काफ़ी ईजिली प्रोजेक्टर को यहाँ पे ऑपरेट कर सकते हो। एंड गाइज अभी हम बढ़ते हैं इसके सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की तरफ जो है इसका Projection Lense. तो यहाँ पे आगे की तरफ आपको उसका एक्चुअल Projection Lense देखने मिलता है एंड यहाँ पे उन्होंने ऑटो कीस्टोन करेक्शन भी प्रोवाइड किया है। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये कीस्टोन एडजस्टमेंट करता है, प्लस यहाँ पे आपको मैनुअल एडजस्टमेंट के भी सेटिंग्स इसके अंदर देखने मिलते हैं। एंड ये जो प्रोजेक्शन है वो आपको देखने मिलता है sixteen is to nine aspect ratio में एंड यहाँ पे आइडियली आप 100 इंच तक इसमें प्रोजेक्शन कर सकते हो, बट गाइस हमारे यूज़ के सिनेरियो पे 75 इंच का प्रोजेक्शन यहाँ पे मैं डिसेंट बोल सकता हूँ इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए। 100 इंच का प्रोजेक्शन इतना क्लियरली आपको विजिबल नहीं होगा। एंड गाइस यहाँ पे आउटपुट रेजोल्यूशन को लेकर अगर मैं बात कर रहा हूँ ना, तो 480p का आउटपुट रेजोल्यूशन यहाँ पे आपको देखने मिलता है एंड यहाँ पे उन्होंने full H D and four K native support भी इसके अंदर प्रोवाइड किया है। तो आप यहाँ पे फोर के कॉन्टेंट भी इसमें स्ट्रीम कर सकते हो। हालांकि जो आउटपुट रेजोल्यूशन है ना वो यहाँ पे 480p का ही आपको देखने मिलेगा। एंड गाइस एक प्रोजेक्टर में ना जो आउटपुट ब्राइटनेस है ना वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। तो इसके अंदर है ना आपको 100 A N S I lumens का ब्राइटनेस देखने मिलता है, जो बहुत ही ज़्यादा एडिक्वेट है अगर आप इंडोर्स इसे यूज़ कर रहे हो। सो गाइस जो प्रोजेक्शन वाला पार्ट है ना यहाँ पे मैं डिसेंट बोल सकता हूँ, 100 A N S I lumens है, इतना ज़्यादा ब्राइट नहीं है, बट गाइस इंडोर्स में अगर आप इसे यूज़ कर रहे हो ना तो एडिक्वेट ब्राइटनेस आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएगी। हालांकि अगर आप ब्राइटर सरफेस पे इसे प्रोजेक्ट कर रहे हो ना तो इसकी ब्राइटनेस बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। एंड यस, उसी के साथ यहाँ पे हम बढ़ते हैं इसके Operating System की तरफ। तो यहाँ पे आपको इसके अंदर full fledged Android 9 operating system देखने मिलता है। एंड यहाँ पे होम स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो आपको ढेर सारे एप्लीकेशंस के विजिट्स देखने मिलते हैं। प्लस यहाँ पे उन्होंने डेडिकेटेड एप्लीकेशन का भी सेक्शन प्रोवाइड किया है जिसके अंदर आपको सारे प्री इंस्टॉल एप्लीकेशंस देखने मिलेंगे। And yes guys, Android operating system है तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर का भी सपोर्ट इसमें देखने मिलता है। एंड प्ले स्टोर की हेल्प से यहाँ पे आप एन नंबर ऑफ एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हो। एंड इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर के अंदर है ना आपको सिक्सटीन जी बी का इंटरनल स्टोरेज एंड टू जी बी का रैम उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइस ये जो एंड्रॉइड Operating System है ना ये बेसिकली उन्होंने डिजाइन किया है प्रोजेक्टर्स के लिए। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड टीवी ओएस देखने नहीं मिलता है, कस्टमाइज्ड एंड्रॉइड ओएस है। एंड यस, यहाँ पे प्री इंस्टॉल एप्लीकेशंस की तरफ बढ़ते हैं। बेसिकली जो OTT applications होते हैं, क्योंकि आप कंटेंट भी वॉच करोगे प्रोजेक्टर की हेल्प से, तो यहाँ पे हमने नेटफ्लिक्स को इसमें टर्न ऑन किया था। नेटफ्लिक्स आपको प्री इंस्टॉल इसके अंदर देखने मिलता है एंड नेटफ्लिक्स यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क कर रहा था, कोई भी लैग इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में हमें महसूस नहीं हुआ। एंड यहाँ पे भी आप हाई रेजोल्यूशन कंटेंट को बहुत ही अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे हमने Amazon Prime Videos को भी टर्न ऑन किया था। Amazon Prime Videos भी यहाँ पे डिसेंटली वर्क कर रहा था। हालांकि जो आउटपुट रेजोल्यूशन है ना वो यहाँ पे इतना बढ़िया निकल के नहीं आता है Amazon Prime Videos के लिए, क्योंकि गाइज उसका जो सॉफ्टवेयर है ना इतना वेल ऑप्टिमाइज नहीं है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर के लिए। सो जो आउटपुट रेजोल्यूशन है ना सिर्फ आपको 480p का ही इसमें विजिबल हो जाता है, उसके अंदर आपको कोई भी प्रोविजन नहीं देखने मिलते है हाई रेजोल्यूशन के लिए। And yes, never the least यहाँ पे हमने यूट्यूब को भी टर्न ऑन किया था एंड यूट्यूब यहाँ पे बटरी स्मूथ चल रहा था। एंड यूट्यूब में यहाँ पे आप 4K eight 60 FPS तक इसमें कंटेंट वॉच कर सकते हो। सो गाइस जो कंटेंट वाला पार्ट है ना वो बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसमें एंजॉय कर सकते हो। गाइज आउटपुट रेजोल्यूशन 480p का है, बट जब भी आप प्रैक्टिकली देखते हो ना प्रोजेक्शन स्क्रीन को, तो यहाँ पे आपको HD या फिर फुल HD resolution visible हो जाता है। सो गाइस जो आउटपुट नेटिव रेजोल्यूशन है ना वो यहाँ पे बहुत ही इंप्रेसिव है। हालांकि प्राइम वीडियोस में आपको 480p resolution ही देखने मिलता है, क्योंकि गाइज वो सॉफ्टवेयर इतना वेल ऑप्टिमाइज नहीं है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर के साथ। एंड यस गाइज यहाँ पे प्रोजेक्टर है तो यहाँ पे आपको Projector Settings भी देखने मिलते हैं। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली जंप करते हैं सेटिंग्स में। सो गाइज सबसे पहले यहाँ पे आपको नेटवर्क सेटिंग्स देखने मिलते हैं, जहाँ पे आप वाईफाई सेटिंग्स कर सकते हो। फिर यहाँ पे उन्होंने ब्लूटूथ सेटिंग्स प्रोवाइड किया है, लैंग्वेज सेटिंग्स आपको देखने मिलते हैं एंड अदर सेटिंग्स में यहाँ पे application, factory reset and development options. So guys ये सारे हैं ना स्टैंडर्ड सेटिंग्स आपको देखने मिलते हैं। एंड अभी हम जंप करते हैं डायरेक्टली Projector Settings की तरफ। एंड Projector Settings में सबसे पहले है प्रोजेक्टर मोड, जहाँ पे आपको डिफरेंट प्रोजेक्शन मोड्स देखने मिलते हैं। एंड यहाँ पे उन्होंने रोटेट रेयर का भी प्रोजेक्शन इसमें प्रोवाइड किया है। तो गाइज अगर आप स्क्रीन के बैक साइड से भी प्रोजेक्शन करोगे ना तो सामने वाले पर्सन को विजिबल हो जाएगा। सो गाइज ये बहुत ही अमेजिंग मोड है जो आपको इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर के अंदर देखने मिलता है। उसी के साथ नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको कीस्टोन करेक्शन का ऑप्शन देखने मिलता है। तो यहाँ पे आपको ऑटो कीस्टोन करेक्शन का भी ऑप्शन देखने मिलता है। ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो कीस्टोन है एडजस्ट करता है आपकी स्क्रीन 16:9 एस्पेक्ट रेशियो में। एंड अगर आपको कस्टमाइज करना है ना तो यहाँ पे आपको की पॉइंट्स देखने मिलते हैं। की पॉइंट्स की हेल्प से यहाँ पे आप की स्टोन को यहाँ पे मैन्युअली करेक्ट कर सकते हो। फिर गाइस नेक्स्ट मेन्यू में यहाँ पे आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने मिलता है एंड यहाँ पे आप 2 लेवल्स तक इसमें ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। फिर यहाँ पे उन्होंने कलर टेम्परेचर का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया है, जहाँ पे आपको cool, standard and warm colours इसके अंदर देखने मिलते हैं। आपके प्रेफरेंस के हिसाब से आप सेट कर सकते हो। एंड फिर यहाँ पे उन्होंने विंड स्पीड का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया है। सो इसके अंदर है ना आपको डेडिकेटेड फैन देखने मिलता है एंड यहाँ पे आप 1 लेवल से लेके 5 लेवल तक इसमें विंड स्पीड को सेट कर सकते हो। इवेंचुअली आपके प्रोजेक्टर को ये कूल रखेगा। एंड फाइनली यहाँ पे आपको देखने मिलता है जूम सेटिंग्स, जहाँ से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो आपके प्रोजेक्शन स्क्रीन को। एंड यहाँ पे आप एस्पेक्ट रेशियो भी सिलेक्ट कर सकते हो 16:9 या फिर 4:3। सो गाइस सेटिंग वाइज यहाँ पे आपको ढेर सारे कस्टमाइजेशंस एंड ऑप्शंस उन्होंने प्रोवाइड किए हैं। एंड यस ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्टर है ना इसके अंदर एंड्रॉइड Operating System है, तो आप Cast भी कर सकते हो आपका स्मार्टफोन। तो यहाँ पे एयर प्ले सॉफ्टवेयर उन्होंने प्रोवाइड किया है एंड एयर प्ले सॉफ्टवेयर की हेल्प से आपका आईफोन आप इसमें बहुत ही ईजिली Cast कर सकते हो एंड एज सच कोई भी लैग एंड लेटेंसी आपको महसूस नहीं होगी। सिमिलरली गाइज आपका एंड्रॉयड फ़ोन भी इसमें आप बहुत ही ईजिली Cast कर सकते हो। एंड यहाँ पे हमने हमारा मैक मिनी को भी इसमें Cast किया था। मैक मिनी का भी प्रोजेक्शन यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको देखने मिलता है। सो गाइस इन शॉर्ट यहाँ पे वायरलेसली आपके फ़ोन के या फिर आपके लैपटॉप की स्क्रीन को आप डायरेक्टली इस प्रोजेक्टर पे शेयर कर सकते हो। एंड गाइस अभी हम बात करेंगे इसके बिल्ट इन गेमिंग के बारे में। सो गाइस यहाँ पे आप प्ले स्टोर की हेल्प से कई सारे डिफरेंट गेम्स है उन्हें डाउनलोड कर सकते हो। एंड यहाँ पे गेम खेलने के लिए आपको एक ब्लूटूथ गेम पैड की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको बस जाना है सेटिंग्स में, आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ गेम पैड आ चुका है। एंड जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो जो गेम पैड है वो कनेक्ट हो जाता है। एंड यहाँ पे हमने ना दो गेम्स इसमें डाउनलोड किए थे।
Asphalt 8 and beach buggy racing game. And सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मतलब यहाँ पे इसका जो प्रोजेक्शन है ना हमने सरफेस पे किया था, मतलब जो फ्लोरिंग है ना उस पर हमने प्रोजेक्शन किया था। एंड यहाँ पे फोकस लाइट को भी हमने टर्न ऑन रखा था एंड बहुत ही अच्छी तरीके से इसकी ब्राइटनेस हमें विजिबल हो रही थी। सो, यहाँ पे सबसे पहले एसफाल्ट 8 गेम को लेकर बात करते हैं तो एसफाल्ट 8 गेम यहाँ पे डिसेंटली चल रहा था। हालांकि बहुत ही लैगी एक्सपीरियंस था जब भी मैं ब्लूटूथ गेम पैड की हेल्प से यहाँ पे गेमिंग कर रहा था। So in short guys Asphalt 8 game आप इसमें खेल सकते हो, बट बहुत सारा लैग आपको इसमें महसूस होने वाला है। एंड उसी के साथ यहाँ पे जो बीच बगी रेसिंग गेम है ना उसे भी हमने इसमें डाउनलोड किया था, उसे भी हमने खेला। And beach buggy racing game यहाँ पे डिसेंटली वर्क कर रहा था। हालांकि बीच बगी रेसिंग गेम में भी थोड़ा थोड़ा लैग हमें महसूस हो रहा था, बट गाइज ओवरऑल यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ गेमिंग के लिए प्रोजेक्टर बिल्कुल भी नहीं बना है, बट आप चाहे तो इसमें गेम्स भी डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइज यहाँ पे जितने भी सारे फीचर्स आपने देखे ना वो सारे फीचर्स आपको प्रोजेक्टर के अंदर बिल्ट इन देखने मिलते हैं। बट यहाँ पे अगर आपको एक्सटर्नली लैपटॉप भी इसमें कनेक्ट करना है ना वाया एच डी एम आई, वो भी आप काफ़ी इजीली कर सकते हो। सो यहाँ पे हमारे केस में आप देख सकते हो हमने लैपटॉप इसमें कनेक्ट किया है एच डी एम आई के थ्रू एंड यहाँ पे कोई भी लैग एंड लेटेंसी हमें महसूस नहीं हो रही थी जब भी हम इसमें प्रोजेक्शन कर रहे हैं। एंड यस गाइज उसी के साथ यहाँ पे हम बढ़ते हैं इसके स्पीकर की तरफ। तो यहाँ पे आपको बिल्ट इन 3 वॉट्स का स्पीकर इसके अंदर देखने मिलता है। सो यहाँ पे मैं एक सैम्पल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी को। सो गाइस जैसे आपने सुनी इसकी साउंड क्वालिटी, यहाँ पे मैं साउंड क्वालिटी को डिसेंट बोल सकता हूँ। हालांकि इसका आउटपुट उतना ही है जितना एक लैपटॉप यहाँ पे साउंड करता है, बट टेंशन लेने की बात नहीं है। 3.5 एम एम जैक की हेल्प से यहाँ पे आप एक्सटर्नल स्पीकर भी कनेक्ट कर सकते हो, प्लस ब्लूटूथ की हेल्प से भी यहाँ पे आप स्पीकर इसमें कनेक्ट कर सकते हो। प्लस गाइस इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर को आप ब्लूटूथ स्पीकर के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे बस आपको जाना है सेटिंग्स में एंड आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ स्पीकर करके आ चुका है। एंड फिर यहाँ पे ब्लूटूथ को टर्न ऑन करना है एंड फिर आपको जाना है आपके स्मार्टफोन पे एंड यहाँ पे जो डिवाइस है उसे सेलेक्ट करना है। एंड जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो आप सुन सकते हो यहाँ पे डिवाइस कनेक्ट हो चुका है।
The Bluetooth device is connected successfully.
And yes guys कुछ इस तरीके से आप इस पर्टिकुलर प्रोजेक्टर को एज अ ब्लूटूथ स्पीकर भी यूज़ कर सकते हो। एंड यस उसी के साथ यहाँ पे हम बढ़ते हैं इसके रिमोट कंट्रोल की तरफ। तो यहाँ पे आपको काफ़ी स्लीक फॉर्म फैक्टर में इसका रिमोट कंट्रोल देखने मिलता है, जहाँ पे आगे की तरफ उन्होंने ढेर सारे कस्टमाइजेशंस बटन प्रोवाइड किए। प्लस यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड माउस का भी बटन देखने मिलता है जिसकी हेल्प से आप रिमोट कंट्रोल को एज अ माउस भी यूज़ कर सकते हो। हालांकि आपको अप एंड डाउन एरो का यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, जो इतना ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं है। इसका जो टच पोर्शन है ना वो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से वर्क करता है। एंड रिमोट कंट्रोल भी आपको I R base देखने मिलता है, तो आपको कंटिन्यूसली प्रोजेक्टर की तरफ ही उसे डायरेक्ट करके कमांड देने पड़ते हैं। हालांकि ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल होता ना तो यहाँ पे मज़ा ही आ जाता। एंड गाइज अभी हम आते हैं इसके सबसे क्रूशियल एस्पेक्ट की तरफ, जो है इसकी बिल्ट इन बैटरी। जी हाँ गाइज, इसके अंदर आपको सेवन थाउजेंड एम ए एच की Built in battery देखने मिलती है एंड यहाँ पे आपको 1.5 आवर्स का कंटिन्यूस रन टाइम भी देखने मिलेगा। सो गाइज 1.5 आवर्स मैं डिसेंट रन टाइम यहाँ पे बोल सकता हूँ। एंड चार्जिंग टाइम को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना, सो रफली थ्री आवर्स लगते हैं इसे कंप्लीटली चार्ज करने के लिए। सो गाइज यहाँ पे अगर मैं फाइनल कंक्लूजन दूँ ना पेंटेरा Pico Projector XB के बारे में, बहुत ही अमेजिंग प्रोजेक्टर है, कॉम्पैक्ट है, बिल्ट इन बैटरी भी आपको देखने मिलती है, ईजिली आप कहाँ पे भी इसे कैरी कर सकते हो। एंड यहाँ पे प्राइसिंग गाइज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पे रफली है ना ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में आपको ये प्रोजेक्टर अवेलेबल मिल जाएगा। हालांकि अभी सारे यूनिट सोल्ड आउट है एंड इसकी प्राइसिंग भी है ना बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है, क्योंकि यहाँ पे क्राउड फंडिंग में एक बजट प्राइस उन्होंने सेट किया था, बट अभी वो क्राउड फंडिंग यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो अभी जो भी प्राइसिंग आएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, जाके चेकआउट कीजिए for the latest price. And guys बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही टेक रिलेटेड Unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।